Hello my beautiful souls, कैसे हैं हम सब लोग। आज हम करने वाले हैं pick a card reading, intentions देखने वाले हैं आपके पार्टनर की। This is the video on a special request from a subscriber. तो आज हम देखने वाले हैं आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है, क्या आप ट्रस्ट कर सकते हैं उस पर्सन पर या नहीं कर सकते। तो पहला पाइल है हमारे पास ये ब्लू कलर का lighter and the second pile this bracelet. तो आप कोई भी एक पाइल जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम चाहिए तो पॉज कर सकते हैं वीडियो को। चलिए हम स्टार्ट करेंगे short and quick reading for pile number one, right. देखते हैं आप अपने पार्टनर पे विश्वास कर सकते हैं या नहीं, उनकी इंटेंशन आपके लिए क्या है। पाइल नंबर वन, आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए आखिर क्या है, आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है। एट ऑफ कप्स आया है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स आया है। ये इंसान जो है एम्प्टी फील कर रहा है करंटली अपनी लाइफ में, जिस भी स्टेट में है, ठीक है। कोई भी चीज़ इस इंसान को इमोशनल फुलफिलमेंट इसकी लाइफ में नहीं प्रोवाइड कर रही है। जो भी ये कर रहा है ये उन चीज़ों से वॉक अवे कर रहा है जो चीज़ें इस इंसान की लाइफ में इस वक्त जो है सर्व नहीं कर रही। ये इंसान इस वक्त अपनी इंट्यूशन को सुनने की कोशिश कर रहा है, अपनी सोल से कनेक्ट हो रहा है और एक वॉरियर की तरह उन सभी स्ट्रगल से लड़ रहा है जो इस इंसान की लाइफ में है। इस लाइफ इस इंसान की लाइफ में डेफिनेटली कुछ ना कुछ स्ट्रगल पीरियड है, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो कार्मिक लोग हैं, फैमिली है, फ्रेंड्स हैं, कुछ भी है, लेकिन किसी चीज़ों से ये इस वक्त जूझ रहा है ये इंसान। और ये दोनों देखिए, एट के बाद नाइन है, तो ये इंसान डेफिनेटली जो चीज़ें इसको सर्व नहीं कर रही अब ये उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। चलिए देखते हैं इस इंसान की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है। Two of cups, okay, again eight की एनर्जी आई है। देखिए यहाँ पे एक तो ये कार्ड मैं लेना चाहूँगी, ठीक है, सोलमेट कार्ड, और एक ये एट। ये इंसान आपके साथ विक्ट्री चाहता है, कम्युनिकेशन करना चाहता है, बहुत ज़्यादा पैशन है, खुल के कम्युनिकेशन करना चाहता है। तो इंटेंशन इस पार्टनर की क्लियर है। ये इंसान आपके साथ कुछ भी जो है सोलमेट कनेक्शन फील करता है, कुछ भी आपके साथ बुरा नहीं सोच रहा है। इस इंसान की इंटेंशंस जो है वो प्योर हैं, ठीक है। ये इंसान आपसे खुल के कम्युनिकेशन करना चाहता है, किंग वाली एनर्जी है, आपके साथ विक्ट्री चाहता है। एट ऑफ, इस इंसान की लाइफ में करंटली कोई टावर मूवमेंट हुई है जिस चीज़ से इसको रियलाइजेशंस हो रही हैं, स्ट्रगल्स डिवाइन की तरफ से भेजे गए हैं ताकि ये अपनी आत्मा की सुने, अपनी सोल की सुने, ठीक है। तो ये अब समझ पा रहा है कि आप उनके डिवाइनली सोलफुल कनेक्शन जो है ये फील कर पा रहा है, राइट। और कम्युनिकेशन करना चाहता है, विक्ट्री देखता है आप लोगों के साथ और खुल के इस चीज़ के बारे में आके खुद से बात करेगा इन नियर फ्यूचर, आपसे आके कम्युनिकेट करेगा अबाउट एवरीथिंग, राइट। ये इंसान अब विक्ट्री चाहता है आप लोगों के साथ। इस इंसान को पता चला है कि जो इमोशनल फुलफिलमेंट है वो सिर्फ आप ही लोगों के साथ है। तो इसकी इंटेंशंस जो है वो प्योर हैं, कुछ भी बुरी इंटेंशंस नहीं है पाइल नंबर वन वालों के लिए। चलिए हम चलते हैं पाइल नंबर टू, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा जो है ब्रेसलेट सेलेक्ट किया है। चलिए देखते हैं पाइल नंबर टू, आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है।
आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है? मैं यहाँ पे, क्योंकि आप लोगों ने ये ब्रेसलेट सेलेक्ट किया है और मैंने अभी डेविल कार्ड देखा है, तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ना कार्मिक कनेक्शन चल रहा है, प्लस यहाँ पे टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा है। Pile number two, I am getting that temptation बहुत ज़्यादा है, लस्ट बहुत ज़्यादा है, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, ऑब्सेसिव पोजेसिव कुछ तो बिहेवियर यहाँ डेफिनेटली है। पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा, कुछ लोगों के इंसान में ऑब्सेसिव बिहेवियर हो सकता है, कुछ लोगों के इंसान में यहाँ पे कुछ एडिक्शंस हो सकती हैं अपने पा, आपके पार्टनर को अल्कोहल की या कुछ भी हो सकती है, लाइक ओवर वर्क करने की भी एडिक्शन होती है, हार्ड वर्क करने की, राइट, एक्स्ट्रा काम करना, खुद को झोंक देना, या जिस भी वे में रेजोनेट करता है आप लोगों के साथ। लेकिन यहाँ पे किसी ना किसी तरीके की एडिक्शन है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग डेविल एनर्जी आई है जो कि दिखा रही है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ कार्मिक नोट्स हैं जो भी इस इंसान को पूरे करने हैं, या टेम्पटेशन, या तो ये इंसान आपको टेम्प्ट करता है, आपको मैनिपुलेट करता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का सिनेरियो है, आप टोटली इस इंसान पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। पाइल नंबर टू, इस इंसान ठीक है आपका सोलमेट होगा, कार्मिक पार्टनर हो सकता है ये इंसान, ठीक है, बट आप ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं इस इंसान पे, क्योंकि कुछ ऐसे कार्मिक फ्रेंड्स हो सकते हैं जो उनको अच्छी एडवाइस नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से आपका जो कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट हो रहा है। तो पहले ही कार्ड से पहले ही काफ़ी जो है रीडिंग निकल के आ गई है पाइल नंबर टू के लिए। इस इंसान की इंटेंशंस क्या हैं पाइल नंबर टू आप लोगों के लिए, इंटेंशंस क्या हैं इस इंसान की आप लोगों के लिए। ओके, तो यहाँ पे है फोर ऑफ कप्स। ये इंसान अभी आपकी वैल्यू को नहीं देख पा रहा है, जो मैं गेट कर पा रही हूँ यहाँ पे। इस इंसान का ध्यान अभी कहीं और है, या इस इंसान की हो सकता है इस इंसान की लाइफ में थर्ड पार्टी की तरफ से या कहीं और से टेम्पटेशन चल रही है, कोई और इंसान इस, इस इंसान को जो है मैनिपुलेट करता हुआ नजर आ रहा है। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा। कुछ केसेस में आपका पार्टनर आपको टेम्प्ट कर रहा है और कुछ केसेस में आपके पार्टनर को टेम्प्ट किया जा रहा है किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से। आपके पार्टनर की इंटेंशन आप लोगों के लिए क्या है, तो यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स आया है, पेज ऑफ स्वोर्ड्स आया है, नाइट ऑफ रॉड्स। तो यहाँ पे ज़्यादा मुझे जो चीज़ें नजर आ रही हैं वो अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है रादर देन की इमोशंस, ठीक है। फाइट्स हो सकती हैं आप दोनों के बीच में, आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। ये इंसान आपकी तरफ आना तो चाहता है तेजी से, लेकिन that is just because of the lust. यहाँ पे लस्ट बहुत ज़्यादा हावी है इस इंसान पे, ठीक है। अपॉलोजी भी लेकर आ सकता है, टेम्प्ट कर सकता है आपको। तो इस तरह की कुछ एनर्जी रहेगी पाइल नंबर टू वालों के लिए। तो आप खुद अपनी सिचुएशन को एनालाइज करें, राइट। तो ये थी छोटी सी रीडिंग, कैसी रही कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.